Sai Chhatra chemical industry, Beed, Maharashtra. दोस्तों, ये laundry chemical ऑर्डर है ज्ञानेश्वर राउत, बीड सिटी, महाराष्ट्र से, हमारे सिटी से ही ऑर्डर है। दोस्तों, इसमें वाइट कपड़ों की किट है और जो साड़ी सूट शेरवानी में लगता है वो एक किट है और stain remover किट है। तो दोस्तों, इसमें जो वॉशिंग के लिए जो सफ़ेद कपड़े होते हैं उनमें दो पार्ट आते हैं सफ़ेद कपड़े में। एक तो फुल वाइट और जो दूसरा होता है वो डॉट होते हैं, उन पे लाइनिंग होती है, वो पार्ट आता है। तो उसको हाइपो नहीं चलता, उसकी प्रिंट लाइनिंग या उस पर जो भी डिजाइन है वो चली जाएगी, इसलिए उसके लिए हाइपो नहीं चलता। और एक होता है फुल वाइट। तो दोस्तों, जैसे कि फुल वाइट कॉटन और पॉलिस्टर एक साथ मिक्स करके आप डिप कर सकते हैं, वॉश कर सकते हैं। तो इसमें आप हाइपो ले लीजिए, एक समझ लीजिए कि एक दस कपड़े हैं, दस कपड़े के लिए आप आ, एक कप हाइपो ले सकते हैं और दस कपड़ों में पानी दस पंद्रह लीटर हो सकता है। और इसमें डब्ल्यू एस दो ढक्कन डाल दीजिए डीप करने के लिए। हाइपो डाला एक कप, डब्ल्यू एस के दो ढक्कन डाले। डायमंड पाउडर एक एक कपड़े के हिसाब से दो ग्राम कि यानी कि अगर दस कपड़े होते तो वो बीस ग्राम डाल दीजिए। और ये जो डायमंड लिक्विड होता है वो बीस एम एल डाल दीजिए। तो भिगोने के लिए आप hypo, W S, white powder और वाइट लिक्विड इसका यूज़ कीजिए। कपड़ों को आप एक घंटा दो घंटा या आप अगर रेगुलर तरीके से आप अगर आप ओवरनाइट रात भर भिगोते हैं तो भी चलेगा। और इस सॉल्यूशन में टिनोपॉल भी डाल दीजिए, एक आधा चम्मच से कम टिनोपॉल डाल दीजिए। Hypo, W S, white powder, white liquid और टिनोपॉल इसके सॉल्यूशन में डीप कर दीजिए। अगर रंगीन कपड़े हैं, डॉट वाला वाइट, डॉट वाला वाइट लाइनिंग वाला, तो इन कपड़ों को सिर्फ हाइपो ना डाल के बाकी W S, diamond powder, diamond liquid और ये टिनोपॉल में उसको डीप करके रख दीजिए। और जनरल तरीके से सुबह में या एक घंटे के बाद में वॉश कर दीजिए। और इसको आप गर्म पानी इस्तेमाल कर दीजिए, क्योंकि गर्म पानी में बहुत अच्छा रिजल्ट आता है। तो फिर क्या करना है, आपने कपड़े वॉश कर दिए, तीन पानी में खंगालना है। लास्ट के पानी में क्या करना है, थोड़ा टिनोपॉल डालना है।
डब्ल्यू एस डालना है और नॉर्मल लिक्विड ब्लू जो कि कपड़ों पे नीली ना दिखे इस हिसाब से डालनी है। और जो आपने तीन पानी में खंगाले हैं कपड़े उसमें डीप करके रख देना है एक पाँच दस मिनट के लिए। और उसके बाद उसको हाथ से निचोड़ के या फिर हाइड्रो करके उसको अभी लिक्विड स्टार्च देने की बारी आती है। जो भी आपने अरारोट की जो स्टार्च का घोल बना के लिया है, छान के लिया है अभी कपड़ों को देने के लिए, तो उसमें क्या कर दीजिए कि ये जो लिक्विड स्टार्च है वो डाल दीजिए। तो ये लिक्विड स्टार्च अंदाजे से डाल सकते हैं, समझो कि पाँच लीटर निकाला है तो उसमें पचास एम एल डाल सकते हैं लिक्विड स्टार्च वाइट स्पेशल। और फिर उसमें आप कपड़े डीप करके स्टार्च कर सकते हैं। तो इससे आपकी जो स्टार्च है वो फुल वाइट बनेगी और आपका जो कपड़ा है बहुत ज़्यादा कड़क बनेगा और फिर लूज़ भी नहीं पड़ेगा। और फिर ये जैसे ही ये आपका प्रोसीजर कंप्लीट हो जाता है तो आप प्रेस कर सकते हैं। और ये जो stain remover है, ये stain remover का डिटेल हमने कैसा यूज़ करना है तो वो पीडीएफ फाइल में दिया है। और अब बारी आती है कि जो स्टे साड़ी सूट शेरवानी की किट है, इसमें एनआईडी समझ लीजिए कि 30 लीटर पानी में 30 एम एल एन I D, तीस एम एल डस्ट लिफ्टर और कलर गार्ड सिर्फ पाँच एम एल डालना है। इस सोल्यूशन में साड़ी सूट शेरवानी आप डिप करके वॉश कर सकते हैं। वॉश करने के बाद में खंगालनी कर सकते हैं तीन पानी में। और लास्ट के पानी में समझ लीजिए तीस लीटर पानी है तो तीस एम एल सॉफ्ट प्लस डाल दीजिए। और सॉफ्ट प्लस डालने के बाद में लास्ट के पानी में खंगालनी करके आप हाइड्रो कर सकते हैं। तो दोस्तों वाइट कपड़ा हो, रंगीन कपड़ा हो, आप इसको धूप में ना सुखाए, छाँव में ही सुखाए, बहुत अच्छा रिजल्ट आ जाता है। और ये कलर गार्ड और सॉफ्ट प्लस कलर रोकने का भी काम करेगा और इनमें ये शाइनिंग लाने का भी काम करेगा। तो इसी तरह से ये ऑर्डर है ज्ञानेश्वर राउत, बीड़ सिटी से, महाराष्ट्र।